स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल रस्तोगी कोचिंग में। यूपी बोर्ड से बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है। यूपी बोर्ड कक्षा 12 भौतिक विज्ञान का सिलेबस जारी कर दिया गया है। तो यूपी बोर्ड के भौतिक विज्ञान कौन-कौन कितने नंबर का पाठ है आज के इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी सभी पाठों को मिलान कर लीजिएगा कितने नंबर का कौन पाठ पूछा जाता है। तो यहाँ पर दिया गया सत्तर अंकों का एक प्रश्न पत्र होगा और तीस अंक का जो है प्रयोगात्मक परीक्षा होगा। टोटल जो है सौ नंबर का परीक्षा होता है, जिसमें से सत्तर नंबर का लिखित एग्जाम होता है और तीस नंबर का प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है। पहला जो इकाई दिया गया स्थिर विद्युतिकी, तो स्थिर विद्युतिकी में जो है आठ नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। और दूसरा चैप्टर दिया है धारा विद्युत, धारा विद्युत से सात नंबर के प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं। धारा का विद्युतीय चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबक तत्व जो है आठ नंबर का अभ्यास है। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धारा जो है आठ नंबर का है। वैद्युत चुंबकीय तरंगे जो है चार नंबर का है। टोटल जो है यह पैंतीस नंबर, मतलब यह बुक नंबर एक में पैंतीस नंबर के प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाएंगे। क्रमशः जो है पाठ के आगे जो है आपको यह नंबर बताया गया है कौन-कौन कितने नंबर का प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी प्रकार अगर बुक नंबर दो देखा जाए तो बुक नंबर दो में देखेंगे पहला पाठ क्या दिया गया, प्रकाश की। प्रकाश की जो है तेरह नंबर का सबसे बड़ा अभ्यास माना गया है, तेरह नंबर का प्रश्न है, इससे पूछा जाता है और बहुत ही यह चैप्टर आईएमपी माना जाता है। दूसरा द्रव्य एवं द्वैत प्रकृति जो है छः नंबर का अभ्यास है। परमाणु तथा नाभिक जो है आठ नंबर का अभ्यास है। इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां जो है आठ नंबर का है। टोटल जो है पैंतीस नंबर के प्रश्न जो है बुक नंबर दो से पूछा जाता है। तो बुक नंबर एक और बुक नंबर दो दोनों को मिला करके एक पेपर होता है जो सत्तर अंक का जो है बोर्ड परीक्षा होता है और तीस नंबर का अलग से जो है प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं संपूर्ण सिलेबस दे दिया गया है, मतलब पहला पार्ट में कौन-कौन से हेडिंग को पढ़ना है, यहाँ क्रमशः हेडिंग दिया गया है। और देख सकते हैं पहला पार्ट कितने अंक का है, आठ अंक का प्रश्न पूछा जाएगा। तो ये पूरा हेडिंग क्रमशः आप सभी विद्यार्थी देख लीजिए और इसे चाहे तो आप शॉर्ट स्क्रीन ले सकते हैं और जो है मिलान कर सकते हैं। इसी प्रकार दूसरा पार्ट देख सकते हैं, धारा विद्युत दिया गया है, सात नंबर का अभ्यास है, इसमें कौन-कौन से हेडिंग पढ़ना है, यह क्रमशः हेडिंग दिया हुआ है कि इस हेडिंग को आपको तैयार करना है, इसी से जो है बोर्ड पेपर में एग्जाम में पूछा जाता है। धारा वैद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबक तत्व जो है आठ नंबर का प्रश्न है और यहाँ पर पूरा सिलेबस इसका दे दिया गया है। तो अगला देख सकते हैं वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धारा कितने का है, आठ नंबर है और इसका भी पूरा सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। तो इसका चाहे तो आप लोग शॉर्ट स्क्रीन लेकर के सभी प्रश्न को पढ़ सकते हैं। अगला दिया गया वैद्युत चुंबकीय तरंगे जो है चार नंबर का है और यहाँ पे देख सकते हैं प्रकाश की, प्रकाश की जो चैप्टर है सबसे बड़ा चैप्टर माना जाता है और तेरह अंक का जो है प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है और इसमें सबसे ज़्यादा प्रश्न भी तैयार करना रहता है। ये जितना हेडिंग देख रहे हैं सभी प्रश्नों को आपको तैयार करना पड़ेगा। तो आप सभी विद्यार्थी सभी प्रश्नों का उत्तर आपको चाहिए तो मेरे प्लेलिस्ट में जो है दो सौ अड़तीस वीडियो है, वहाँ से जा कर के सभी हेडिंग को क्रमशः अपने कॉपी में नोट्स बना सकते हैं। तो वो प्लेलिस्ट में जा कर के सभी वीडियो को जो है देख सकते हैं। सभी फिजिक्स के पाठों को क्रमशः एक एक हेडिंग को माध्यम से आपको पूरा हल बताया गया है। तो सभी पाठ का अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक दे दिया जाएगा, वहां से जाकर के सभी पाठों का हल देख सकते हैं। सभी पाठों का लेक्चरर भी दिया गया है और नोट्स भी बना सकते हैं सरल भाषा में। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप सभी विद्यार्थी पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो याद रखिए सत्तर नंबर के बोर्ड परीक्षा होगा और जिसमें से तीस नंबर का जो है अलग से प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है, जिसमें से पंद्रह नंबर स्कूल के माध्यम से दिया जाता है और पंद्रह नंबर जो है एग्जामिनर साहब आते हैं उनके माध्यम से दिया जाता है। टोटल सौ अंक का पेपर फिजिक्स का होता है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो आज का वीडियो जो है इतना ही रहेगा, मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।